दोस्तों कि यह ICC, BCCI का मजाग बना रही है, क्योंकि T20 World Cup 2014 में जोगी Average Score हमें नजर आ रहा है, किसी भी पीछ पर वो 110-120 से नजर आ रहा है, वही अगर IPL की बात करें तो IPL में जोगी Average Score हमें देखने को मिले था 2014 में वो था 200, मतलब फर्स्ट हाप में वहाँ प्राट 24 का स्कोर काफी आसानी से टीम बना रही थी, मुई अगर T20 World Cup की बात करें तो यहां पर जो कि highest score जाता को हमें नजर आता किसी भी पीछ पर वो होता है 150-160 अब कल एक मुकाबला हुआ जो कि भारत और Ireland के खिला मुकाबला हुआ और भारत इस match में काफी आसानी से जीत हाफ से त क्योंकि पीछ को देखने के पाद एक बात तो फिलियर हो गया कि IPL और T20 World Cup का comparison नहीं किया था सकता मतलब IPL में जहां पर score हमें 200-200 देखने को मिल रहा था वहीं पर T20 World Cup में 150-110-160 देखने को मिल रहा है और अकर कोई टीम खराब खेलती है तो उसका score 100 रण के पार भी नहीं महीं भारतिय टीम ने इस टूनामेंट में अपना आगास कर लिया है और जित के साथ किया हो उन्हें आर्लेंड को 8 विगेट से हरा दिया लेकिन इस मैस में में मियमें काफी slow विगेट देखने को मिली इस मैस में भारतिय टीम ने टौल सीथा और पहले गिन वाजी करने का फैसला किया जो कि सही फैसला था और भारतियों के इन बादो ने सांदार्ड पर्फोर्मेस दी इस मैस में अर्शिदीप सिंग में दो विगेट हासिर किये और उन्होंने चार अवर में पाइजिस रण दिये मही तीन अवर में तेरा रंदे कर एक विगेट मौमाशी राश के नाम रहा जस्कीत, गुंब्रा के नाम तीन अवर में चार बैशिर रॉड और उनको दो विगेट मिले वहीं इनके अलावा हर्दिक पांडिया को चार अवर में 27 रंद पड़े और उनको 3 विगेट मिला अक्षर पठेल के नाम एक विगेट राग उनने मातर एक अवर विगेन पाजी करी और 3 रंदी है वहीं रवीदर चड़ेज़ा ने एक वर में 7 रंद दिये और उनको विगेट नहीं मिला इस मैच में रवीदर चड़ेज़ा इसकी फिकलोते के इनवाद रहे तो इनको विगेट नहीं मिला नहीं तो भाई सब ये 70 पर ही ओलाट होने वाले दिर लेकिन मुझे टीम इंटाय की तरब से एक बात स्वामें भी नहीं आया कि आपने युजवेंदर चहल को मौका क्यों नहीं दिया क्योंकि इस तरह की टर्निंग पीछ पे हमें युजवेंदर चहल जैसे गेंदबास की जरौध हमें आगे पढ़ने वाली है भाई सब मैं पहले पता दे रहा हूं यहां पे जिस तरह की कंडिसर हमें देखने को मिल रहा है और जिस तरह से कंडिसर नसाओ कांटे किकेट टेस् है उसे तो एक बात के लिए रहोगी कि यहां पे अस्पीन ट्राइक काफी तकड़ी देखने को मिल रही है और यहां पे चहल कुद्रिकियाद और रविंदर जड़जा अब सरफ पटिक से गेंदबास तहल का मजा सकते हैं वहीं आगे इस मैच की बात करें तो 96 लों का स्प बाम रोनों की पारी खेल डाली और उन्हें बता दिया कि ट्रीमेंटी वर्ल्ड कप 2024 में पूरी तरीके से तयार हो गया है क्योंकि अगर उनका आइकन के परफोर्मेंस देखे तो बहदी खराबता बट जिसकरा से उन्हें ट्रीमेंटी वर्ल्ड कप के सुरवाती मैच में परफोर्मेंसी दिया एक बात तो प्लियर हो गया इस बार टिम मेंटे विराट कोली पर डिपेंट नहीं होने वाली है और अगर ऐसा कुछ लेखनी को मिलता है तो हमारे लिए काफी बैनेफिट होगा वही अगर विराट कोली की परफोर्मेंस की बात करें तो विराट होने वाला जो कि 9 जुन को खेलास आएगा और भाईसर यह सिर्फ मुकाबला नहीं महा मुकाबला होने वाला है और इसमें विरायट कोडी का चन्ना तो लगबगता ही होता है क्योंकि विरायट को पाकिस्तान बेहरी पसंद है खास करके टीरंटी फॉर्वेड में लेकिन भार पर ने बाजन इराज किया हूर है सूरी कुमार यादव बाईसर अब सूरी कुमार यादव को स्लो विकेट पर खेलने की उतनी आगद नहीं है मैं आपको बतना देता हूं टीट्वेंटी वाड़काप को हटा दीजेब आईडियल में लेलो जहां पर पिछ फस्ती है वहां पर सूरी कुमार यादव रन नहीं बना पते हैं और मैं चाहता हूं कि सूरी कुमार यादव बहतरीन तरीके से वापसी करें और पाकिस्तान के खिलाब एक बहतरीन पारी खेले अगर उनको मौका मिले तो सूरी कुमार यादव ने कल ऐरलेट के खिलाब 4-9 महस 2 रनों की पारी खेली और चलते बने लेकिन इस मैच को अब भारती टीम ने काफी आसानी से अपने नाम किया और 8 विगर से इस मैच को जीत कर आप जरू की जाएगा मेते हैं मैच को आए तब तक यह जाएगा है